हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि कस्टमाइज लिस्ट, custom list जो होती है वो कैसे आप पर्सनल न्यू लिस्ट आपकी ऐड कर सकते हैं या एडिट कर सकते हैं। मैं आज वो दिखाऊंगा आपको। जैसे कि आप देख रहे हैं, आप जब भी कभी मंथ का नेम आप टाइप करते हो जनवरी, और ये जो फील हैंडल से आप अगर आप ड्रैग करते हो तो देखिए आप जनवरी, फरवरी, मार्च वो ऑटोमेटिक उसने फील कर लिया, राइट। तो अभी आपको देखना है कि आप अपनी जो custom list है आप अपनी कैसे ऐड कर सकते हैं, राइट। अभी आपको रीजन चाहिए होता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, आपको हर बार टाइप करना पड़ता है, राइट। तो देखते हैं हम कि वो कैसे ऐड करना है आपको custom list में, ठीक है। आपको फाइल में जाना है, फाइल ऑप्शंस, और यहाँ पे एडवांस एडवांस में जाना है और फिर स्क्रॉल डाउन। जैसे ही आप देखते हैं create list for use in sort sorts and fill sequences, edit custom list, यहाँ पे एक आप बटन देख रहे हैं उस पर क्लिक करना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे आपको जैसे चाहिए आपको वैसे टाइप करना है, ठीक है। और जैसे मुझे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये आपको कॉमा सेपरेटेड ऐड करना है, ठीक है। और यहाँ पे एक ऐड बटन है, वो उसे ऐड करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वहाँ पे वो शो कर रहा है, ठीक है। हमारी जो एक custom list का जो बॉक्स है उसके अंदर आपको अभी ओके करना है, ओके। जैसे ही मैं यहाँ पे अभी ईस्ट टाइप करता हूँ और जैसे ही इसे ड्रैग करूँगा, देखिए उसने जो है जैसे मंथ का सीक्वेंस है वैसे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे उसने सीक्वेंस क्रिएट किया। तो इस तरह से हम custom list क्रिएट कर सकते हैं, जो भी आपको जो डेली यूज़ में हो। अगर आप कोई कंपनी में आ, कोई फाइल क्रिएट कर रहे हो, अगर आपको कोई चीज़ बार बार क्रिएट करनी पड़ रही है तो सिंपली आप उसे लिस्ट में custom list में आप ऐड कर सकते हैं। तो ये था custom list. मिलते हैं नेक्स्ट वीक के साथ। Bye bye.